अच्छा बिसमिल्लाय रह्मान रहीम तोड़े अवर टॉपिक ऑफ प्रेजेंटेशन इस फस्टेट पहले हम इंट्रोड़क्शन की बात करेंगे कि फस्टेट है क्या चीज़ ठीक है फस्ट अफ फॉल डिसकस अबॉट डिफिनेशन डिफिनेशन में हम यह देखेंगे कि फ को डिसकस करेंगे और पिर उसके बाद हम फस्टेट को डिसकस करने वाले है ठीक हो गया अच्छा फस्ट अगर हम यहां पर देख लेए कि डिफिनेशन ऑफ फस्ट एड क्या है तो फस्ट एड फस्ट एड का मतलब है कि पहले जो एड दिया जाएगा बिफॉर धॉष्पि First aid is an immediate temporary care given to a victim of an accident or sudden enlaced before the services of a physician is obtained. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि वो केर टीक है वो केर जो temporary हो टेम्परी का मतलब ये है कि एक specific time के लिए हो पर्मनेंट नहीं हो और वो दिया जाता है किसको एक विक्तम को विक्तम किसे कहते है विक्तम कहते है उस बंदे को जो बिमार हो गया है या किसी को इंजरी हो गई है तो उसको हम क्या कहते है विक्तम को दिया जाए तो उसे हम क्या कहते हैं First aid कहते है और remember one thing ये accident या sudden illness में दिया जाता है और before the services of the physician is obtained physician की services से पहले जो care दिया जाएगा उसको हम क्या कहते है first aid कहते है अच्छा एक और बात first aid हम कब देते है first aid जो है वो on the field होता है on the field का क्या मतलब है कि मिसाल के तोर पर एक बंदा है उसका accident हो गया है और accident में उसको क्या हो रही है bleeding हो रही है तो अगर हम इस बंदे को जो है ना hospital क्या करेंगे transfer करेंगे या transport करेंगे तो इसी क्या हो जाएगा bleeding बहुत ज्यादा हो जाएगी तो हमारा पहला काम क्या होगा कि to stop the bleeding bleeding को stop करना क्योंकि अगर हम bleeding को stop नहीं करेंगे तो वो बंदा वहां मर जाएगा ठीक है उसको क्या हो जाएगी उसको hypovolumic shock भी हो सकता है और इसको हम आगे discuss करेंगे यह shock के कुछ टाइब से ठीक है तो hemorrhagic shock भी हो सकता है तो यह सारा कुछ क्या है यह हमारे पास है first aid देना कि अगर on the field जो है उस वक्त immediately अगर आप एक care देते है एक victim को तो इसे हम क्या कहते है first aid अच्छा अब आ जाते है purpose of the first aid यह purpose of the first aid में हमारे पास 3 points है लेकिन यह 3 points जो है नहीं important है related to the first aid पहला purpose हमारे पास यह है कि to save the life life का क्या मतलब है कि किसी जिननगी को बचाना है अब यहां पर first aid मिठा के तौर पर आपसे बूचा जाए कि first aid हम कहा कहाँ पर दे तो first aid हम दे सकते है मिठा के तौर पर जल dispेमारा जल्जले आ गया है और जलजले की वजास से कुछ लोग जो है ना वो मलबे के नीचे धन्स कहें तो वहाँ पर हम first aid दे सकते हैं अगर कोई fire situation है ठीक है अगर मिसाल के तौर पर कोई क्या कहते है उसे car accident को गएरा है clear हो गया तो इसमें हम क्या कर सकते हैं इसमें हम first aid दे सकते हैं इसके इलावा ये तो trauma से related है मतलब trauma क्या मतलब है कुछ हाथसा बाव गयरा अगर हम normally बात करें तो तो मिसाल के तौर पर किसी बंदे के गले में कुछ पंस गया है तो उसे भी हमने क्या करना है first aid देने क्योंकि अगर उसकी ट्रेकिया में कुछ चीज जो है न वो पंस जाए तो उसे क्या होगा उसे hypoxia होगा hypoxia का क्या मतलब है कि oxygen की तादाद body में कम हो जाते है क्योंकि वो सांस नहीं ले सकता clear तो उस blockage की वज़ा से क्या हो सकता है उसको respiratory failure हो सकती है तो respiratory failure को बचाने की लिए हमने क्या करना है उसको first aid देना है clear और उसके लिए कुछ techniques भी use होते है जब हम इसको हम chalking कहते है ठीक है कि अगर कोई आपके बच्चे जो है न वो ज्यादा तर क्या करते है वो जो है न वो dollar को अपनी मुँ में डाल के उसको क्या हो जाता है वो वहां पर पंस जाता है तो इसको जो है न सेव लाइफ अब जिन्दगी को बचाना है हमने क्या करना है हमने लाइफ को बचाना है with the immediate care अच्छा दूसरी बात यहां पर है to prevent further injury अगर आप एक लाइफ को बचा नहीं सकते है तो आपने उस injury को बचाने करना है मिसाल के तौर पर एक area है वहां पर bomb blast हो गए clear तो bomb blast की वज़ा से क्या होगा वहां पर बहुत सारे लोगों को fracture भी होगा और multiple injuries भी होगा multiple injuries तो अगर आपको नहीं पता कि fracture वाले बंदे को हमने किस तरह से transport करना है और आप उसको पर जो है ना उसको गंदे पर उटा के transport करेंगे तो आप उसकी injury को क्या करेंगे और भी worse करेंगे और भी खराब करेंगे तो अगर आप इक चीज को टीक नहीं कर सकते तो उसको खराब करने की कोशिश भी ना करें हमने injury को क्या करना है prevent करना है ताकि वो injury बहुत ज्यादा पर जो है ना वो खराब ना हो मिसाल के तो पर bleeding है तो अगर आपको नहीं पता कि हमने bleeding को किस तरह से stop करना है तो आपने खुद से ही इस तरह के माईज नहीं लेने जिससे क्या हो वो injury और भी खराब हो जाए clear हो गया अच्छा तीसरी हमारे पास क्या है to preserve the vitality and resistance to infection and to promote recovery मिसाल के तोर पर आपका जो है ना hand fracture हो गया है hand fracture और hand fracture जो है ना ये fracture हमारे पास है open fracture open fracture का क्या मतभ़ है जिसमें हमारे पास skin जो है ना वो rapture हो जाए clear जो skin जो है ना वो उसमें cuts आ जाए और उससे क्या हो उससी bleeding start clear तो जब भी यहां पी bleeding start होगी तो main chances क्या होंगे infection के chances बहुत ज्यादा होंगे क्योंकि bacteria क्या करेंगे bacteria हमारे पास attack करेंगे और उस bacteria के वज़ा से वहां पे क्या होगा infection cause होगा तो हमने यहां पे क्या करना है to preserve the vitality and resistance to infection and to promote recovery हमने इस तरह के मैज लेने हैं कि infection ना हो क्योंकि दूसरे पॉइंट में हमने यह बताया कि अगर हम इसको टीक नहीं कर सकते हैं तो हमने इसको और खराब करने से बचाना है तो infection जो हैना वो एक main cause of death है कि मिसाल के तौर पर एक injury हो गई है तो उस injury में क्या होगा उस injury में infection होगा उस infection की वजह से सारे body में infection हो जाएगा और फिर वो उस बिमारी की वजह से मर सकता है clear तो इसको हम क्या कहते है purpose of first aid के हमारे पास में मकासित क्या है हमने क्या करना है first aid अच्छा अब आ जाते है related to the phases of first aid phases of first aid में हमारे पास क्या है first point यहां पे लिखा है self aid, दूसरा है हमारे पास assistance from a companion तीसरा है हमारे पास emergency treatment and चौता है हमारे पास initial surgery यह हम आगे डिसकस करेंगे यह four points जो है इसमें सारा detail मतलब इसमें है self aid का क्या मतलब है? self aid का मतलब यह है कि मिसाल के तौर पर एक बंदा है और वो first aid रहे अब मैं यहां पर एक minute example दे देता हूँ मिसाल के तौर पर वही example मैं दे देता हूँ कि bum blast हो गई है तो bum blast में आपने क्या करना है self aid का मतलब यह है कि अगर आप अपने आपको खुद एड़ दे सकते है तो टीक है यहां मतलब आप खुद के जरीए क्या कर सकते है दूसरों को अकेले में क्या कर सकते है एड़ दे सकते है तो टीक हो गया अच्छा दूसरी बात यहां पर यह है कि आपने अपने यह लाइफ का भी ख्याल रखना है तो आपको भी इंजरी हो सकता है कि किसी दुकान का मलबा आपके उपर भी गिर सकता है या वहाँ पे इलेक्ट्रिक जो वायर होते हैं उससे आपको शॉप भी लग सकता है अच्छा दूसरा है हमारे पास एसस्टेंस फ्रॉम मिसाल के तो पर एक बंदा है उसका वेट है वह है 200 गेज़ और आपका जो वेट है वह है 60 गेज़ तो अगर आपने इसको रिस्क्यू करना है मैं सिर्फ ट्रांस्पोर्ट की बात करना हूँ तो क्या आप अकेले में इसको रिस्क्यू कर पाएंगी नहीं कर पाएंगी अच्छा दूसरी एक्जामपल मैं यहां पर दे देता हूँ कि मिसाल के तौर पर हैं केज़्ूल्टी बहुत ज्यादा है केज़्ूल्टी का मतलब यह कि कुई ट्रामा वगयरा हो गया है और वहाँ पे patient की तादाद जो है न वो क्या है वो ज्यादा है और आप अकेले हैं तो फिर आप क्या करेंगे आप अपनी companion से help लेगे क्योंकि मिसाल के तोर पर वन फस्ट एडर है एक फस्ट एडर है और पेशन्स जो है न वो 50 पेशन्स है तो क्या आप अकेले में जो है न इस 50 पेशन्स को कवर कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे क्या तो एशिस्टंस फ्रॉम दी कंपेनिय मैं अच्छा तीसरा इमर्जंसी ट्रीट्मेंट में हमारे पास गया है इस तरह हम ने ब्लीडिंग के जो है इक्जाम्पल दीकी ब्लीडिंग में हमने क्या करना है आपने वहां पे प्रेशर लगाना है ताकि वह क्या हो जो ब्ल या चुरी वगहरा से जो है उसको इंजरी हो गई है और वो जो नाइफ वगहरा है वो उसके अंदर है या मिजाल के तो पेट के अंदर है या हाथ के अंदर उसमें वो जो है ना वो पंसी हुई है तो पेरे आपने क्या करना है उसको रिमूव नहीं करना है क्योंकि अगर हमारे पास है initial surgery, क्या है धर मिसलन के तोग करना है अपने वहां से bleeding हो रही है तो उस bleeding को stop करने के लिए हम पहले क्या करते हैं हम pressure डालते हैं मतलब gross के जरीए और इस इसको हम pressurize करते हैं तो उस pressure की वज़ा से ये bleeding stop हो जाते हैं अगर ये pressure से नहीं हो रहा तो पिर हम क्या करेंगे stitches stitches के जरीए हम ने उसको stop करने हैं उसको हम क्या कहते है इनिशिल सर्जरी अच्छा तो अगर आप से कुई पूछ ले के वाट इस फस्ट हैड तो फस्ट हैड आपने सिंप्ली यह बताना है कि हॉस्पिटल या फिजीशन के इलाज से पहले जो केर जो टेंपरी केर हम प्रोवाइड करते है एक विक्टम को उसको हम क्या कहते है फस्ट हैड कहते है पर्पस हमारा क्या होगा फस्ट हैड हम क्यों देते है फस्ट हैड हम इसलिए देते है कि हम एक जिंदगी को बचा ले हमारे पास पर्पस यह है कि हम क्या करें तो प्रत्र इंजरी इंजरी को खराब ना करें और इंफेक्शन को स्टाप परें फेज़ेस क्या हूंगे फेज़ेस में सिल फैड है help from the companion है emergency treatment है और initial surgery तो यह कुछ basic definition and basic terminology तो कौन कौन से रूल्स और रेगूलेशन का ख्याल रखना है तो इसको हम नेक्स लेक्चर में डिसक्स करेंगे तब तक की लिए इजाज़त दें असलाम आलेक।